बागली विधान साबा छेत्रों में लगातार विधायक पहारसिय कर्णोजे के परियासों से नई सोगाते मिल रही है अधिवासी बाविली छेत्र उदे नगर मुख्याले पर नविन तेहसिल कारेले भवन और बाली का छात्रवास भवन की सोगात छेत्र को मिली है बुधवार के दिन नविन तेहसिल कारेले भवन और बाली का शात्रवास भवन का विधायक पहारसिय कर्णोजे द्वारा फिता काट कर लोकारपन किया गया इस दोरन विधायक पाहर्जी कन्नोजे ने बताये कि उदेनगर शेत्र विकास कारियों में काफी पिछ्रा हुआ था लगातार प्रयासकर शेत्र को नई नई सुगाते दी जा रही है वही तहसिल कार्याले के कामों के लिए शेत्र के गरीब आदिवासी किसानों को दूर दराज तक जाना पड़ता था लेकिन अब उन्हें तहसिल मुख्याले पर ही राजसु विभाग संबन दीत सभी सुधा उपलब्द होगी साथी शेत्र की बालिकाओं के लिए नविन छात्रवास भवन निर्मान किया गया है लगभग 10 करोड की लागत से दोनों भवनों का निर्मान किया गया है सरकार का उदेश हे की गरीब आदिवासी शेत्र में विकास कारी हो और शेत्र की जनता को लाब मिले उसी उद्देश को लेकर शेत्र का कार्य किया जा रहा है। का भी नया भवन बना है जिसका लोकारपन बद्धुवार के दिन विधायक पार सिंग कनोजे द्वारा किया गया। का लाप मिलेगा वहीं आदावासी समाज की बालिकाओं को भी सासन की योजना का लाप मिलेगा इसलिए नया चात्रवास का निर्वान किया गया है। आज हमारे घाट नीचे की एक बड़ी उपलब्दी है जो पूरे देवाजी जिलानी पूरे मद्द प्रदेश में इत्ता सांदार तेसिल भवन बना है। तेसिल कार्यालाई में नियालाई के लिए अलग कार्यालाई बना है। नायब तेसिल दार के लिए भी एक नियालाई रूम बना है। इस तरह से छोटे बड़े कार्या लाई और आपीस सब्ता में हमारे उदे नगर में ही चलेंगे और मैं चाहता हूँ कि हमारे लगबग सो गाउं है घाट नीचे चालिस पंचायत की जो लोगों को असुईदा आती जा रही थी जिनको देवास और भोपाल का चक्कर काटना पड़ रहा था देवास का और बागली का चकर काटना पड़ रहा था वो सारा समाधान हमको उदे नगर में ही मिले ऐसा सासन की मनसा भी है और मेरी खुद की भी मनस है मैं इसके लिए लगाओं दगेतार प्रियास है में लोकारपण और तेसिल भवान में मंगल परवेश का कारिकरम रखा था कि जो कि यह दोनों भवन करीब 10 करोड की योजना है कुछ सुजदा अभी भी बाकी यह सीसी केमरे वगरा से लेस होना से होस्टल में फरनीचार और बच्चियों के लिए बेड वगरा की कुछ कमी है उसका भी पस्ताव गया है और जो भी सुईदा है अधूरी है उसके लिए हम लोग लगेतार पस्ताव बना रहे हैं कि अज हमारे घाट नीचे की एक बड़ी उपलब्दि है जो पूरे देवाज ही जिलानी पूरे मद्द प्रदेश में इत्ना सांदार और तैसिल बहवर्न बना है तेसिल कार्यालाई में न्यालाई के लिए अलग कार्यालाई बना है नायब तेसिलदार के लिए भी एक न्यालाई रूम बना है इस तरह से छोटे बड़े कार्यालाई और आपिस सब्ता में हमारे उद्यनगर में ही चलेंगे और मैं चाहता हूँ कि हमारे इस लगबग सो गाउं है घाट नीचे, 44 पंचायत की जो लोगों को असुईदा आती जा रही थी, जिनको देवास और भोपाल का चक्कर काटना पड़ रहा था, देवास का और बागली का चक्कर काटना पड़ रहा था, वो सारा समाधान हमको उ हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले